नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो ये है कि अगर आप एक best Amplifier बनाना चाहते हैं तो वहाँ पर आपके पास, यहाँ पर हमारे पास जो है तीन ऑप्शन है कि हमारे पास यहाँ पर चवालीस चालीस Amplifier बना सकते हैं, बढ़िया। हमारे पास जो है तीस पचपन भी बना सकते हैं और हमारे पास बहत्तर चौरानवे भी बना सकते हैं। लेकिन इसमें सबसे best Amplifier कौन सा होगा और जो कम बजट के अंदर होगा। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि सबसे सस्ता Amplifier और बढ़िया साउंड आपको कौन से Amplifier में मिल सकता है। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले नंबर पे जो कोई Amplifier आता है तो उसका नाम आता है, वो है चवालीस चालीस Amplifier. इसको बहुत से भाई जो है डबल आईसी के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये वाला जो Amplifier है ये सबसे ज़्यादा डबल आईसी के नाम से बिकता है। लेकिन यहाँ पर अगर क्या है, अगर सही कंपोनेंट नहीं है तो आपको यहाँ साउंड क्वालिटी में मज़ा नहीं आएगा। और बहुत से भाई इसमें पूछते हैं कि सर जो हमारे इसमें स्पीकर है वो कितने इंची तक इसमें स्पीकर हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पर जो है आप अगर सबसे अच्छा साउंड इसमें चाहते हैं तो इसमें छः इंची से ज़्यादा के स्पीकर नहीं चलते हैं। छः इंची इसमें लास्ट होता है, अगर ज़्यादा बड़े आप लगाते हैं तो आईसी हीटिंग होता है। और यहाँ पर बहुत से मैंने यहाँ पर बोर्डों में क्या देखा है, अब देखिए मैं दो टाइप के आपको बोर्ड दिखाता हूँ चवालीस चालीस के। ये देखिए यहाँ पर दो टाइप के बोर्ड है। अब देखिए इसके हीट सिंक के अंदर यहाँ पर देखिए ये ऊपर से थोड़ा डिजाइन बनाया हुआ है और इसके अंदर भी बनाया हुआ है। लेकिन यहाँ पर जो हीटिंग प्रॉब्लम है वो सबसे ज़्यादा इस वाले बोर्ड के अंदर आएगा, ना कि इस वाले बोर्ड के अंदर, क्योंकि यहाँ पर सारा मेन खेल जो होता है वो होता है हीट सिंक का। अब देखिए यहाँ पर हीट सिंक का साइज़ देखिए, ये वाला हीट सिंक देखिए कितना पतला है और ये हीट सिंक देखिए कितना मोटा है। तो जितना अच्छा हीट सिंक होगा आपका, हीटिंग प्रॉब्लम उतना कम होगा बोर्ड का। तो देखिए अगर चवालीस चालीस में अगर आप बनाना चाहते हैं तो एक चीज़ का हमेशा याद रखें कि छः इंची के से ज़्यादा के स्पीकर आपको नहीं लगाने हैं अगर आपको चवालीस चालीस के अंदर बनाना है और लंबे समय तक के लिए अपना Amplifier चलाना है। अब यहाँ पर बहुत से भाई जो हैं वो चाहते हैं कि एक सस्ता और अच्छा Amplifier बने, तो यहाँ पर वो Amplifier है हमारा तीस पचपन। तीस पचपन के अंदर आप आठ इंची, दस इंची, बारह इंची सारे स्पीकर चला सकते हैं और बहुत ही अच्छा साउंड मिलता है और बहुत ही सस्ते के अंदर ये बन जाता है। तो यहाँ पर आप देखिए, अब बहुत से भाइयों का कमेंट ये रहता है कि सर इसके अंदर जो है साउंड क्वालिटी अगर हमें अच्छा चाहिए तो हमें यहाँ क्या करना होगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, ये आपका जो Amplifier board है, अब आप मान के चलिए आपने ये Amplifier का बोर्ड भी ले लिया, आपने ये ट्रांजिस्टर भी लगा दिया, जो इसमें तीस पचपन के ट्रांजिस्टर चार लगते हैं हमारे, लेकिन फिर भी अगर आपको साउंड क्वालिटी नहीं मिल रहा तो आपने उसमें प्रॉब्लम क्या कर रखी है Transformer में, कि आपने Transformer जो है वो अच्छा नहीं लगा रखा। अब अगर आप अपने तीस पचपन Amplifier बनाना चाहते हैं, उसमें Transformer बढ़िया चाहिए, तो आपको Transformer लेना होगा अट्ठारह जीरो अट्ठारह पाँच एम्पियर। बढ़िया साउंड, ना ही उसमें वोल्टेज ज़्यादा होगी, बोर्ड में कोई भी हीटिंग भी नहीं होगी और बहुत अच्छा साउंड आपके Amplifier में रहेगा। और आप उसमें आठ इंची, दस इंची, बारह इंची कोई सा भी स्पीकर चला सकते हैं। और अगर इस कॉम्बो के अंदर आप कोई Amplifier बनाते हैं तो मेरे हिसाब से ज़्यादा से ज़्यादा वो आपका Amplifier 1200 से और 1500 के बीच के अंदर बन जाता है। बहुत बढ़िया Amplifier और बहुत ही बढ़िया साउंड होता है। क्योंकि देखिए मैं बहत्तर चौरानवे को आपको रिकमेंडेड इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि ये कॉस्टली बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि इसमें आपका बोर्ड भी हो गया, फिर इसमें Transformer भी हो गया जो चौबीस जीरो चौबीस का यूज होता है। दूसरा इसके अंदर जो है आपको बास ट्रेबल बोर्ड अलग से लगाना पड़ेगा और इसका आईसी अगर कभी ख़राब होता है तो ये आईसी भी बहुत महंगा मिलता है। तो इसलिए मैं नहीं चाहता कि आप जो है ज़्यादा पैसे लगाएं, मैं चाहता हूं कि आप कम बजट के अंदर एक अच्छा Amplifier बनाएं। तो यहाँ पर आप अगर मेरी मान के चलिए तो आप कभी भी Amplifier बनाते हैं तो आप तीस पचपन का ही Amplifier बनाएं, Transformer उसमें अट्ठारह जीरो अट्ठारह पाँच एम्पियर का लगाएं और बहुत ही बढ़िया Amplifier बनेगा, लंबे समय तक के लिए भी चलेगा। और लेकिन आपको क्या करना है, जब भी आप तीस पचपन का बोर्ड लेने जाते हैं तो एक चीज़ हमेशा याद रखें कि ट्रांजिस्टर आपको जो है कैबिनेट के बाहर ही लगाना है, क्योंकि अगर कैबिनेट के बाहर लगेगा तो यहाँ पर क्या होता है, जो हीटिंग जो होता है हमारे Amplifier में वो बाहर की तरफ होता है और जो वहाँ पर जो हमारे जो ट्रांजिस्टर है वो कूलिंग भी होते रहते हैं। और अगर ये ट्रांजिस्टर आपके बोर्ड के अंदर अंदर के साइड में लगा हुआ है, इस तरीके से चार ट्रांजिस्टर लगे होते हैं हीट सिंक पे, तो आपको वहाँ पर फ़ैन ज़रूर लगाना है अपने Amplifier में। बिना फ़ैन के आपको जो साउंड क्वालिटी नहीं मिलेगा, क्योंकि क्या होता है Amplifier जैसे जैसे हीटिंग होता चला जाता है तो वैसे वैसे उसका साउंड जो है वो कम हो जाता है और जो साउंड का जो परफॉर्मेंस है वो हमें नहीं मिल पाता है। तो इसलिए आप जो है बहत्तर चौरानवे की तरफ ना जाएं। अगर बहत्तर चौरानवे की तरफ अगर आप जा रहे हैं तो आपको कम से कम दो हज़ार, पच्चीस सौ या तीन हज़ार तक आपको इसका प्राइस जा सकता है अगर आप एक बढ़िया Amplifier बना रहे हैं। लेकिन अगर आप एक नॉर्मल Amplifier बना रहे हैं तो तीस पचपन आपके लिए सबसे बेस्ट है। तो मेरे को भी आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको जो है इन तीनों में से सबसे अच्छा Amplifier जो है वो कौन सा लगता है और कौन सा आप जो है यूज कर रहे हैं इस समय में। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।